रोहित की प्लानिंग हुई बेकार अब विराट करेंगे टीम इंडिया का उद्धार नमस्कार मैं हूँ अभी शेक्तियागी जी हाँ रोहित शर्मा की एक जो प्लानिंग थी वो बेकार होती हुई टीटवेंटी विश्युकप में नजर आ रही है अब उसके बाद में विराट कोली की जो प्लानिंग है जिस प्लानिंग से वो अपनी कप्तानी क्या करते थे अब वो प्लानिंग काम करेगी और टीटवेंटी विश्युकप में टीम इंडिया का उद्धार करने में बरी भूमिगा निभाएगी अब मैं आपको समझाऊँगा कि रोईश्यर्मा की कप्तानी क्यों टीटवेंटी विश्युकप में फेल होती नजर आ रही है और विराट कोली की कप्तानी की बात क्यों हो रही है जरसल आपको पता है कि T20 विशुकप में भारत ने पहला मुकाबला पाकिस्तान के खिलाब जीत तो लिया लेकिन रोज शर्मा की कप्तानी पर यहां पर सवाल खड़े हुए कप्तानी का मैटर क्या है कप्तानी का मैटर यह है कि शुरुवात के ओर्स में विकेट पर टिकना जरसल विराट कोली का प्लान जो है वो यह था विराट कोली जब अपने कप्तानी में थे तो प्लान किस प्लान के साथ क्राम करते थे कि विकेट पट्टी को बाद के ओरस में रिस्क लो बाद के ओर में रन बनाओगा शुरुआत में आपके विकेट बचे रहेंगे तो बाद के ओरस में रन बन जाएंगे जबकि विराट कोली की कप्तानी में पाकिस्तान के खिलाप ही रोई शर्मा, उसके बाद में केल राहूल, सूरे कुमाय यादाओ, अक्षर पटेल चार बड़े बल्लेवाद शुरुवात में ही अपना विकेट खोकर चले गए थी ऐसे में विराट कोली के उपर हर्दिक पांजय के उपर बड़ा प्रैसर आ गया था, अगर इन दोनों की बल्लेबाजी ना चलती तो टीम इंडिया मुश्किल में फच जाती, इसलिए अब टीम इंडिया ने एक नया प्लान बनाया कि अगर टेल्टिव शुक अब जीतना है, तो आप शुरुआत में अपने विकेट बचा कर चलो, शुरुआत में रिस्क मत लो, शुरुआत में अगर विकेट बच जाएंगे तो बाद के औरस में रण बन जाएंगे, जैसे कि पाकिस्तान के खिलाब बने थे, इसलिए आब विराट कोली की टकनिक से काम होगा, विर विराठ कोली नहीं जिताएंगे हर बार हार्दिक पाड्या का बंडा नहीं चलेगा तब कौन जिताएंगा उस वक्त तीम इंडिया मुश्किल में फज जाएगी इसलिए अब विराठ कोली की प्लैनिंग है कि बाई शुरुवात में बचा कर चलो बात के और में बन जाएंग खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बैल आइकन को प्रेस कर देना थैंक्यू अनिमच